Hello friends, welcome back to my channel HIT motivation. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक मोटिवेशनल स्टोरी। I hope आप सभी को पसंद आएगी। वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की मोटिवेशनल स्टोरीज़ के लिए मेरे चैनल को कर लें जल्दी से सब्सक्राइब। तो देखिए, एक समय की बात है, गुरु अपने शिष्यों के साथ कहीं दूर जा रहे थे। रास्ता काफ़ी लंबा था तो चलते चलते सभी लोग थक गए। अब उन्हें आराम करने की इच्छा हुई, लेकिन अगर विश्राम करते तो गंतव्य स्थल पर पहुंचने में ज़्यादा रात हो जाती, इसलिए वो लोग लगातार चल रहे थे। रास्ते में एक नाला आया जिसको पार करने के लिए लंबी छलांग लगानी थी, तो सभी लोगों ने लंबी छलांग लगाकर नाले को पार किया, किंतु गुरुजी का कमंडल उस नाले में गिर गया। तो सभी शिष्य परेशान हुए। एक शिष्य गोपाल कमंडल निकालने के लिए सफाई कर्मचारी को ढूंढने चला गया। जो दूसरे शिष्य थे वो बैठकर चिंता करने लगे, योजना बनाए बनाने लगे कि आखिर ये कमंडल कैसे निकाला जाए। गुरुजी परेशान होने लगे क्योंकि गुरुजी ने सभी को स्वावलंबन का पाठ पढ़ाया था। उनकी सीख पर कोई भी शिष्य अमल नहीं कर रहा था। अंत तक वास्तव में कोई भी उस कार्य को करने के लिए अग्रसर नहीं हुआ। ऐसा देखकर गुरुजी काफ़ी विचलित हुए। एक शिष्य मदन उठा और उसने नाले में हाथ लगाकर देखा, किंतु कमंडल उसे दिखाई नहीं दिया क्योंकि वो नाले की तह में जा पहुंचा था। तभी मदन ने अपने कपड़े संभालते हुए नाले में उतरा और तुरंत कमंडल लेकर ऊपर आ गया। गुरुजी अपने शिष्य मदन की खूब प्रशंसा करने लगे और उसके इस काम की भरपूर सराहना की। उसने तुरंत कार्य को अंजाम दिया और गुरु द्वारा पढ़ाए गए पाठ पर कार्य भी किया। तभी शिष्य गोपाल, जो सफाई कर्मचारी को ढूंढने गया था, वो भी आ पहुंचा। उसे अपनी गलती का आभास हो गया था। तो देखो बच्चों, मोरल ऑफ the story ये है कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, अपना काम खुद करना चाहिए और किसी भी संकट में होने के बावजूद भी दूसरे व्यक्तियों से मदद कम से कम लेना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो और ये स्टोरी पसंद आई हो तो इसको एक लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं किसी दूसरी स्टोरी के साथ। Till then take care and bye bye.